हेलो दोस्तों दोस्तों इस वीडियो में हम अपने ही एक यूजर की क्वेरी को जो है आज सॉल्व करने वाले हैं, जिनका नाम मिस्टर ज्ञानी है और इन्होंने कमेंट किया है, सर सेल एंट्री में rate and quantity plus free का ऑप्शन नहीं आ रहा। तो दोस्तों यही चीज हम देखेंगे कि किस लिए नहीं आ रहा और क्यों नहीं आता। तो बने रहे इस वीडियो में, और अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है आपने तो चैनल को सब्सक्राइब करें। इसी तरीके से कोई आपका भी क्वेश्चन है तो आप कमेंट में बता सकते हैं। तो दोस्तों अब हम चलते हैं सॉफ्टवेयर में कि क्यों नहीं शो करता। अभी हम बेसिक सेल्स करते हैं, जैसे कि यहाँ पे सेल कर रहे हैं हम, तो ये जो है केमिस्ट शॉप का सेटअप है, मतलब कि जो ये कंपनी क्रिएट हो रखी है ये केमिस्ट शॉप की है, यानी कि फार्मा रिटेल कह सकते हैं आप, फार्मेसी शॉप कह सकते हैं। जब हम सॉफ्टवेयर को डाउनलोड करते हैं और कोई भी कंपनी हम क्रिएट करते हैं, सपोज कि मैं कोई कंपनी क्रिएट कर रहा हूँ और लोग जो है यहाँ पे एंटर एंटर करते हुए जाते हैं, तो ये बाय डिफॉल्ट जो है फार्मेसी शॉप रह जाता है, यानी कि केमिस्ट शॉप। तो जब ये आपने अपने आप ही अगर ये सेलेक्ट हो रहा है या फिर आप डिसाइड नहीं कर रहे कि आपका क्या बिजनेस है, तो क्या होगा कि जो इसके फीचर्स हैं वो फीचर्स जो है आपको शो होने लग जाते हैं। जैसे कि ये फार्मेसी शॉप है, अगर आप इसमें आप सेल एंट्री करेंगे और आपकी जो कंपनी है या जो भी आप काम करते हैं वो फार्मा से रिलेटेड नहीं है या केमिस्ट शॉप नहीं है, कोई और शॉप है, और अगर आप यहाँ पे सेल एंट्री करेंगे तो आपको यहाँ पे क्वांटिटी इस तरह की कोई भी ऑप्शन यहाँ पे शो नहीं होगी। लेकिन ये जो है, ये जो दोस्तों है रिलेटेड क्वांटिटी से ही, क्योंकि फार्मा में क्या होता है, फार्मा में जो है लूज टैबलेट बिकती है, यानी कि खुली गोलियां भी बिकती है और पूरा पत्ता भी बिकता है, तो उसके अकॉर्डिंग जो है इसकी क्वांटिटी जो है डिवाइड हो जाती है। जैसे अब ये आइटम है, मैं इस पे एंटर करता हूँ तो ये दोनों ही क्वांटिटी है, मल्टी यूनिट क्वांटिटी इसको कहते हैं। अगर पूरा पत्ता सेल करना होता है इस बिजनेस में तो हम यहाँ पे मेंशन कर सकते हैं। अगर सिर्फ गोली गोली हमें यानी कि जो खुली टैबलेट होती है अगर उसे सेल करना है तो हम यहाँ पे मेंशन करेंगे। तो ये उनके बिजनेस के हिसाब से हो रखा है। अब इसका सोल्यूशन ये है कि आप अगर इसी कंपनी में वर्क करना चाहते हैं तो इसके लिए कुछ सेटअप है। आप जो है मास्टर मास्टर के मेनू में आके मार्ग सेटअप, कंट्रोल रूम, और यहाँ पे आप मल्टी यूनिट को बंद कर सकते हैं, जैसे मल्टी यूनिट, और उसके बाद ये जो ऑप्शंस आपको दिखाई दे रहे हैं मल्टी यूनिट बिलिंग, इसको आप बंद कर दें। मैंने यहाँ पे एन कर दिया और इसको भी एन कर दिया। अब स्केप स्केप करके आप यस करें। अब आप सेल करेंगे तो अब यहाँ पे आपको जो है क्वांटिटी शो होगी। अगर आप इसी कंपनी के साथ कंटिन्यू होना चाहते हैं, हो सकता है आपने कुछ एंट्री कर ली हो, तो जब भी आपका सोल्यूशन हो जाएगा। और यदि आपने कोई भी एंट्री नहीं करी है तो इसके लिए आप एग्जिट के बटन पर क्लिक करके एक नई कंपनी आप क्रिएट करो, जो भी आपकी कंपनी का नाम है और आपकी कंपनी का जो भी ट्रेड है, जिस ट्रेड में भी आपकी कंपनी वर्क करती है, उस ट्रेड को आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लें। अगर कोई ट्रेड आपके कंपनी से रिलेटेड यहाँ पे नहीं है तो उस केस में आप जनरल बिलिंग कर लेंगे, जैसे कि यहाँ पे शो हो रहा है बिलिंग जनरल, तो इसको सेलेक्ट कर लेंगे आप। आई होप कि इसमें जो है उनका क्वेश्चन क्लियर हो गया होगा। दोस्तों अगर इसी तरीके से आपका भी कोई क्वेश्चन है तो इस वीडियो के कमेंट में आप हमें बता सकते हैं, और अगर वो रेलेवेंट है तो हम उसके ऊपर जो है उसका सोल्यूशन जरूर देंगे। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि इसी तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियोस जो है आपको मिलती रहे। Thanks for watching.